खबर गुना से। वृक्ष हमसे कुछ लिए बिना जीवन भर हमें ऑक्सीजन देते रहते हैं। ये हमारे सच्चे मित्र हैं। इंसान के जन्म से पहले वृक्षों का जन्म हुआ, तब से लेकर आज तक इनके तने से लेकर जड़, शाखा और पत्तियों से हम हर पल हर दम इनका उपयोग करते रहते हैं। इसके बदले में हमने इन्हें कुछ नहीं दिया, बल्कि इनका विनाश ही किया है। ये जानते हुए भी इनके बिना हमारा जीवन असंभव है। ये बात आज समाजसेवी विकास जैन नखराली ने शिव मंदिर पर पौधारोपण के साथ विश्व मित्रता दिवस पर जन संदेश देते हुए कही। मित्रता दिवस पर विकास जैन ने कहा कि कोरोना महामारी के समय ऑक्सीजन का महत्व हर कोई समझ ही गया होगा, जिसके चलते लोग अब पौधारोपण और उसकी देखरेख के प्रति जागरूक भी हो रहे हैं। लॉकडाउन और वर्तमान परिस्थिति में हमें जीवन में अपनों का व मित्रता का महत्व भलीभांति समझा दिया है। वृक्ष हमारे सबसे अच्छे मित्र हैं। मित्रता की सबसे बड़ी विशेषता दोषों पर ध्यान न देकर अपने दोस्त का भला करना होता है। पर्यावरण के प्रथम प्रहरी वृक्ष पूरे जीवन हमारे दोस्ती को ध्यान में रखते हुए हमारी कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करके प्राणवायु ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। इस मौके पर जानवी जैन, रामलाल जी शर्मा, रामगोपाल ओझा, विजय चंदेल, अमित वाल्मीकि आदि स्वयंसेवक मौजूद रहे।
वृक्ष हमसे कुछ लिए बिना हमको ऑक्सीजन देते हैं। आज विश्व मित्रता दिवस पर हमने पौधारोपण कर मित्रता दिवस मनाया। मैं सभी से आग्रह करूंगा कि हम अधिक से अधिक वृक्ष लगाकर अपने मित्रों की संख्या बढ़ाएं। कोरोना महामारी में हम सभी ने इनका महत्व समझ लिया है। सभी को पता है कि हमको अगर प्राणवायु मिलती है तो वो ये वृक्षों के द्वारा मिलती है। इसलिए हम सभी आगे आएं और संकल्प लें कि हम अधिक से अधिक पर्यावरण को सुरक्षित रखते हुए वृक्षारोपण अवश्य करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।